आप उस दिन आपने अगर देखा होगा तो एक तो हेरिटेज के ऊपर था कि हमने जो हम कहते हैं विकास भी और विरासत भी तो ये दोनों एक साथ चलें। उस दिन बहुत सारे हमने इनो वो किए थे जिसमें हमने टैग वगैरह जो लगाए थे। उसके अलावा हमने इनिशिएट किया था कि यूनिक नंबर हर एक हाउस होल्ड को दिया जाए, तो उसकी भी उस दिन शुरुआत की गई थी। तो ये लोगों के लिए होता है कि उससे उनके एड्रेस जो है एक आइडेंटिफाई करने में इजी होता है। अदरवाइज़ आप देखेंगे कि बहुत सारी गलियों का नाम सेम होता है तो उससे बहुत कन्फ्यूज़न होता है। तो एडमिनिस्ट्रेशन के लिए भी इजी हो जाता है मैनेज करना, उसमें सारी डिटेल्स जो है उसके एड्रेस की उसमें है। और आप याद देखोगे जो नेक्स्ट वीक अभी आने वाला है, हम डिजिटल वीक के रूप में मनाने वाले हैं और इसमें ई ऑफिस में फील्ड लेवल तक चला जाए उसके लिए बिल्कुल हिदायत दे दी गई है, क्योंकि सेक्रेटेरिएट लेवल पे बड़ा अच्छा ही चल ही रहा है। अब जो है फील्ड ऑफिसेस आप देखिएगा कि नीचे अप टू जो हमारे लाइन डिपार्टमेंट्स है उनमें भी अब ये काम हो जाएगा। फील्ड ऑफिस तो अब अनंतनाग से किसी को फाइल जो है यहाँ नहीं लानी पड़ेगी या कुपवाड़ा से कुछ नहीं लानी पड़ेगी, वो ई ऑफिस के ज़रिए ही ना केवल सेक्रेटेरिएट लेवल पे बल्कि जो फील्ड लेवल पर उस पर भी काम होगा। तो आप देखते हैं इससे ट्रांसपेरेंसी बढ़ती है और डिस्पोजल में बहुत अच्छा होता है, इन्वायरमेंट फ्रेंडली भी है। और आप से देखिए कि मान लीजिए आप आए, आपको कोई फाइल अपनी सर्च करनी है, सपोज करो आप एस डी एम ऑफिस गए थे और कोई इम्पोर्टेंट चीज़ थी और अचानक से आपको स्टेटस चेक करना है कि वो फाइल कहाँ है, आप एक क्लिक ऑफ बटन से आप पता कर सकते हो कि वो फाइल एग्जैक्टली अभी किस जगह है, किस क्लर्क के पास है, किसके पास है। तो भाई ये सब बेकार की बातें हैं, उस पर विश्वास मत करो। एडमिनिस्ट्रेशन का टेस्टेड तरीका है, ई फाइल ई ऑफिस बहुत अच्छे से चल रहा है और बढ़िया से चलेगा। देखिए इससे जो होता है मेन जो एड्रेस है, जैसे मैंने कहा, अगर आप आगे इन फ्यूचर अगर आप अपने रिश्तेदार को जो कहीं भी होगा उसको जब वो एक नंबर यूनिक वाला दे दोगे तो गूगल पे टाइप करके वो अपने आप आपको आपकी जगह पे पहुंचा देगा। तो आप you need not, तो इससे बहुत बड़ा बेनिफिट होने वाला है। और आपने देखा है एसएमसी एरिया में इसको पायलट बेसिस पे स्टार्ट किया गया था और इसमें जितने भी हाउस होल्ड है उसको इसमें कवर किया जा रहा है और सबके घर के बाहर वो प्लेट जो है लगाई जाएगी।